Welcome back दोस्तों, मेरा नाम है मंदर, आप देख रहे हैं Automotive Tech. दोस्तों, आपका बजट कम है, आप ऐसी कार ढूंढ रहे हो जिसका मेंटेनेंस कम हो और आपके जेब पर भी वो ज़्यादा भारी ना पड़े, तो आपने सही वीडियो पर क्लिक किया है। आज मैं आपको बताऊंगा कि दो से तीन लाख रुपए के बजट में आप कौन से second hand cars ले सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। दोस्तों, मैंने यहाँ दो कैटेगरीज में कार्स डिवाइड की है, ए कैटेगरी और बी कैटेगरी। मतलब ए कैटेगरी में जो आएंगी वो छोटी कारें होंगी और बी कैटेगरी की कारें होंगी वो छोटी कारों से थोड़ी बड़ी होंगी। सबसे पहले हम ए कैटेगरी कार्स की बातें कर लेते हैं, यानी छोटी कार्स की बातें कर लेते हैं। दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहली कार है ए सेगमेंट में, जो कि है मारुति सुजुकी की रिट्स। ये आपको 2012 का मॉडल आपको पेट्रोल में दो लाख नब्बे हज़ार से लेकर तीन लाख रुपए के बीच में अच्छा मिल जाता है। इसमें आपको डीजल और पेट्रोल वेरिएंट भी दोनों मिलेंगे, लेकिन डीजल की जो प्राइस है वो थोड़ी ज़्यादा हो सकती है। आपको पेट्रोल जो है वो लगभग लगभग ढाई से तीन लाख रुपए के बीच में मिल जाता है। इसमें आपको ऑटोमेटिक और मैनुअल दो ऑप्शंस मिल जाते हैं। इसका जो माइलेज है पेट्रोल में वो आपको अठारह से उन्नीस का आराम से मिल जाता है। दोस्तों, यहाँ पे दूसरी ए सेगमेंट की कार है जो कि है होंडा ब्रियो। ये बहुत ही शानदार कार है। ये आपको 2011 नहीं तो 12 का मॉडल मिल जाता है पेट्रोल में। ये कार सिर्फ पेट्रोल में ही आती है। इस कार की आपको प्राइस लगभग लगभग दो लाख नब्बे हज़ार से लेकर तीन लाख रुपए के बीच में आपको मिल जाती है। इसमें आपको ऑटोमेटिक और मैनुअल दो ऑप्शन मिल सकते हैं अगर आप ढूंढेंगे तो। इसका जो माइलेज है वो अठारह से उन्नीस के बीच आपको ये ब्रियो दे देती है। दोस्तों, यहाँ पे तीसरी छोटी कार है हुंडई की आई टेन, जो कि बहुत ही पॉपुलर हुई थी। ये आपको 2010 नहीं तो 11 का मॉडल आपको दो लाख सत्तर हज़ार से लेकर तीन लाख रुपए के बीच में आपको आराम से मिल जाता है। इसमें भी आपको मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन अवेलेबल होता है। इसकी जो माइलेज है वो 18 से 19 तक आपको मिल जाती है। दोस्तों, यहाँ पे चौथे नंबर पर आती है मारुति सुजुकी की ए स्टार। ये आपको 2011 का मॉडल ढाई से तीन लाख रुपए के बीच में मिल जाता है। इसमें आपको ऑटोमेटिक और मैनुअल दो ऑप्शन मिल सकते हैं। इसका जो एवरेज है वो लगभग अठारह से उन्नीस का आपको दे देती है ये गाड़ी। दोस्तों, इसके बाद पांचवें नंबर पर है हुंडई की इयोन। ये कार भी आपको लगभग लगभग ढाई से तीन लाख रुपए के बीच में आपको मिल जाती है। इसका जो माइलेज है आपको बीस से इक्कीस तक मिल सकता है। दोस्तों, यहाँ पे छठी कार है मारुति सुजुकी की ऑल्टो। दोस्तों, ये भी कार आपको 2011 नहीं तो 12 का मॉडल जो है आपको ढाई से तीन लाख रुपए के बीच में मिल जाता है। इसमें आपको सीएनजी और पेट्रोल वेरिएंट में आपको ये कार अवेलेबल होती है और मैनुअल ट्रांसमिशन में अवेलेबल है। इसका जो माइलेज है सीएनजी में आपको 30 तक इसका माइलेज दे सकता है और पेट्रोल में जो है वो 21 नहीं तो 22 किलोमीटर का ये आपको एवरेज निकाल के देगी ये कार। दोस्तों, यहाँ पे अभी दूसरे सेगमेंट की ओर बढ़ते हैं जो कि है बी सेगमेंट, यानी थोड़ी बड़ी कार है ए सेगमेंट से। तो यहाँ पे सबसे पहली कार है उसमें सबसे पॉपुलर जो है वो मारुति सुजुकी की स्विफ्ट है। इस कार का आपको 2010 नहीं तो 11 का वेरिएंट ढाई से तीन लाख रुपए के बीच में मिल जाता है। तो अगर पेट्रोल वेरिएंट रहेंगे तो अच्छा है, क्योंकि डीजल वेरिएंट इसका महंगा बिकता है सेकेंड हैंड मार्केट में। अगर आपको इसकी अगर एवरेज की बात की जाए तो ये आपको 21 नहीं तो 22 का एवरेज आराम से दे देती है हाईवे के ऊपर। दोस्तों, इसके बाद दूसरी कार आती है टोयोटा की इटियोस। दोस्तों, आपको ये टोयोटा की इटियोस जो है वो 2011 नहीं तो 10 का मॉडल आपको पेट्रोल में आराम से दो लाख सत्तर हज़ार से लेकर तीन लाख रुपए के बीच में मिल जाता है।
इसमें आपको मैनुअल ट्रांसमिशन का ही ऑप्शन मिलेगा। इसमें आपको डीजल का भी ऑप्शन मिलता है, लेकिन डीजल गाड़ी बहुत महंगी जाएगी आपको। आप पेट्रोल लेते हैं तो आपको ये एवरेज आराम से 16-17 का दे देती है। और ये जो टोयोटा ब्रांड है ये बहुत ही ट्रस्टेड ब्रांड है और इसका जो बूट स्पेस है वो आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि ये हैचबैक सेगमेंट में नहीं आती है, ये सेडान में आती है। दोस्तों इसके बाद आती है मारुति सुजुकी की पॉपुलर कार जो कि है एस एक्स फोर। ये भी आपको 2010 का नहीं तो 11 का जो मॉडल है आपको ढाई से तीन लाख रुपए के बीच में मिल जाता है पेट्रोल का। इसमें आपको सीएनजी और डीजल वेरिएंट भी मिलेगा। आपको अगर मिल जाता है तीन लाख रुपए तक तो आप ले सकते हैं। यहाँ पे आपको पेट्रोल वेरिएंट की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ तो आपको ये 16 से 17 किलोमीटर के एवरेज आपको आराम से निकाल देता है। अगर दोस्तों आपको ऐसे वीडियोस पसंद आते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आपके कुछ सवाल हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।